अलो फ्रेंट्स आल्टिपस इपीसी ब्योडिक चैनल में आपका स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए हम साथ में ही बिला इकान को भी दबाईए ताकि जैसे में वीडियो अप्लोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपक इस एक उजारी से की बीडियो को सुरू से अंत तक देखिए तभी आप इस्टेप बाई इस्टेप समझ पाएंगे तो आए बीडियो को सुरू करते हैं तो हैजन क्लेवर विधी क्या होता है कि या कैलसियम आक्सी कॉलाइट के और दोगी निर्माड विधी होती है यानि इस विधी के द्वारा कैलसियम आक्सी कॉलाइट का और दोगी कस्थर पर निर्माड किया जाता है तो कैलसियम आक्सी कॉलाइट का और दोगी कस्थर पर निर्माड करने की एक विधी है उसका नाम है है हैजन क्लेवर विधी तो इसका एक सेटप यहां पर मैं बना दिया ह तो इसमें क्या होता है, कि एक stand होता है, यह क्या है, एक stand, stand के जरिए, लेड या लोहे की, क्या होता है, एक बिलनाकार pipe लगा होता है, यह जो pipe है, यह किसका है, लेड या, पीबी, या iron, लेड या iron की एक बिलनाकार pipe होता है, इस पर यह बीच वाला जो है, एक soft लगा होता है, soft पर बिलेड लगे होते हैं, soft जो होता है, यह vertical axis पर, यह कौन सी लाइन है, बुझे हुए चूने को, calcium, hydroxide को, इसके सहायता से, hopper की सहायता से, इसमें डालते हैं, और यह जो बिलनाकार pipe या लेड की जो बिलनाकार pipe होती है, यह एक पतली pipe के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं, और नीचे एक पतली pipe होती है, जिसके सहायता से, नीचे से, कौलोरीन गेस परवायत करते हैं, तो इसमें सबसे पहले क्या होता है, कि hopper के जरिये हम calcium hydroxide को इसमें डालते हैं, इसमें जैसे ही calcium hydroxide डालते हैं, त नीचे से कौलोरीन गेस को परवाहित करते हैं, तो calcium hydroxide जो उपर से नीचे की तरफ आ रहा है, और नीचे से कौलोरीन गेस उपर की तरफ जा रहे हैं, दोनों आपस में किरिया करते हैं, और calcium oxy chloride प्राप्त हो जाता है, जिसको क्या होता है, कि सनियंत्र के सबसे नीचे ये क किस परकार से किल्वार करते हैं, तो इसमें क्या होता है, कि calcium hydroxide कलोरीन से किल्वार करता है, और Caो Cl2 plus H2O का निर्माट कर लेता है, तो कुछ लोग यहाँ पर सोच लें हैं, जैसे calcium hydroxide कलोरीन से किल्वार किया तो यही क्यों बना है, यानि calcium oxide chloride ही क्यों बना, कैल्सיUम chloride क्यो कुलोरीन से किजा करते हैं, यह बहुत यह आसान स्यंपल सर्यक्षन है, तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले जानना जरूरी है कि यह किसी मिलकर बना हुआ है, तो कैलसियम हार्ड आकसाइड यह है, कैलसियम आकसाइड और H2O से मिलकर बना है, क्यूंकि हम H2O को HOH लिख सकते हैं यहाँ पे 1 CAO का A को H मिलके आपस में OH बना OACOH यानि 2 OH हो गया तो यहाँ पे हमें मिल गया CAOH का whole twice तो यहाँ पे इस reaction में यानि calcium hydroxide chlorine से किर्या करा है तो इसके अस्थान पे समझ दो यही लिखा है तो इसमें क्या होगा water तो release हो गया तो इसमें क्या बचा CAO CL2 से किर्या गरेगा CAO CL2 प्राप्थ हो जाएगा तो इस वीडियो में हम जान गए है कि calcium oxygen chloride का और दोगी का अस्तर पर किस परकार से निर्मार के आया था यानि हैजन clever विधी को हम समझ गए है किस परकार से किर्या करता है वे भी समझ गए है तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए comment करके बताएं कि वीडियो कहसा है thank you for watching God bless you